प्रकृती को अगर इंसान छेडेंगे तो प्रकृती रौध रूप दिखाती है और प्रकृती आपको छोड़ती नहीं ये बात सभी को पता है बावजूद इसके इंसान नदी नाले पहाड़ों पर जुल्म ढालता हुआ नजर आता है और आपको जो अगली तस्वीर हम पहाएंगे उसमें आप देख पाएंगे कि खुदरत को छेड़ने का अंजाम क्या हुआ देखे रिपोर्ट में पूरी खबर जी हाँ बारिश होते ही पहार ने अपना गुस्सा दिखाना शुरू कर दिया है देखी कैसे पहाड भरबरा कर जमीन पर गिर रहा है मलबा और बड़े बोल्डर तूट कर नीचे सरक रहे है पहाड का क्रोथ तो रुखने का नाम नहीं ले रहा है ऐसा लग रहा है मानो पूरा का पूरा पहार जमीन दोज हो जाएगा जैसे पहाडियों से सालाब मौत बनकर नीचे बहती है उसी तरह यहां पहाडियों से मलबा और चटान मौत बनकर नीचे आ रही है पुद्रत के क्यामत का ये खौफनात वंजर हिमाचल प्रदेश के सिरमौर का है जहां भयानक लैंड सलाइट से हरकम पमच गया पहार दरकने का ये लाइब वीडियो कैमरे में गया जैसे ही लैंड सलाइट शुरू हुआ लोग चीखने और चिलाने लगे कई लोगों ने भाग कर अपनी जान बचाई गनिमत रही की लैंड सलाइट की चपेट में कोई नहीं आया शिलाई और तिंबी के बीच नैशनल हाईवे 707 पर भारी मातरा में मलबा जमा हो गया जिससे ये हाईवे बंध हो गया हाईवे के दोनों और वहनों की लंबी खतार लग गई जिससे लोगों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ा इलाके में सड़क चोड़ी करन का काम चल रहा है अस्थानिये लोगों का आरोप है ये गलत धंग से पहाड़ों की कटाई की जा रही है ऐसे में थोड़ी सी बारिश के बाद भूर स्खलन शू हो जाता है वहीं लोग अपनी जान जोकी में डाल कर लैंडसलाइट वाले इलापों में आवाजाही को मजबूर है